आज हम बात करने वाले हैं कि फ़्लिपकार्ट से किसी प्रोडक्ट का लिंक कॉपी कैसे कर सकते हैं या फिर फ़्लिपकार्ट से किसी प्रोडक्ट को शेयर कैसे कर सकते हैं, आइए जानते हैं। तो इसके लिए आप अपने फ़ोन में फ़्लिपकार्ट एप्लीकेशन को ओपन करिए। ओपन करने के बाद ऐसा इंटरफेस आपके सामने आएगा। अब ऊपर आपको मिलेगा search for products, brands and more, इस पर क्लिक करेंगे। अब जिस प्रोडक्ट का आपको यहाँ पर लिंक कॉपी करना है या फिर जो प्रोडक्ट आपको शेयर करना है उसका नाम एंटर करेंगे। एग्जाम्पल के लिए हम यहाँ पर एक ब्लूटूथ हेडफोन का लिंक कॉपी करेंगे तो हम यहाँ पर सर्च कर लेंगे ब्लूटूथ हेडफोन्स। अब सर्च रिजल्ट में आपके सर्च के अकॉर्डिंग यहाँ पर प्रोडक्ट आ जाएंगे। अब जिस प्रोडक्ट का आपको लिंक कॉपी करना है उस प्रोडक्ट को सेलेक्ट करेंगे या फिर उस प्रोडक्ट पे क्लिक करेंगे। तो जैसे कि इस वाले हेडफोन का लिंक हम कॉपी करना चाहते हैं तो इस पे क्लिक करेंगे। आप अपने प्रोडक्ट को सेलेक्ट करिए और उसके बाद प्रोडक्ट की इमेजेस और प्रोडक्ट की डिटेल्स आ जाएंगी। और ऊपर आपको मिलेगा राइट साइड में देख सकते हैं एक ये वाला एरो वाला ऑप्शन यानी कि शेयर वाला ऑप्शन, इस पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद थोड़ा सा वेट करेंगे और आप देख सकते हैं नीचे आपके सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म आ जाएंगे। व्हाट्सएप, फेसबुक या फिर जीमेल से अगर आप शेयर करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। और एक ऑप्शन आएगा कॉपी टू क्लिपबोर्ड, तो कॉपी वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और आपके इस प्रोडक्ट का लिंक कॉपी हो जाएगा। आप यहाँ पर इसे पेस्ट करके किसी को शेयर कर सकते हैं। तो जैसे कि एग्जाम्पल के लिए हम अपने इस कॉन्टैक्ट को इसे सेंड करना चाहते हैं तो मैसेज पे क्लिक करके रखेंगे और पेस्ट पे क्लिक करेंगे, सेंड करेंगे और इस प्रोडक्ट का लिंक शेयर हो जाएगा। तो इस तरह से किसी प्रोडक्ट का लिंक कॉपी कर सकते हैं और उसे शेयर कर सकते हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।